आपके यहाँ स्कूल तो नमक और भात से फेमस है, आपका ग्राम सभा भी नमक और भात से फेमस हो रहा। कहीं न कहीं ये क्षेत्र और ये ग्राम सभा नमक और भात ट्रेंड कर रहा है। क्या नमस्कार, आर इंडिया न्यूज में आपका स्वागत है। मैं रामकृष्ण पांडे। साथियों, खड़ा हूं मैं बीकापुर तहसील का। आप देखेंगे आपके चौरे बाजार लगता है, उसी के बगल में जो प्राथमिक विद्यालय डिहवा पांडे का पूर्व
ग्राम सभा बैती कला है, उसमें एक गांव का नाम डल्लू मिश्र का पुरवा है।
है कि ये वही ग्राम सभा है जहां प्राथमिक विद्यालय में नमक और भात खाने को मिलता है। अगर कभी ना खाए हो तो इस स्कूल में आ सकते हैं, आपको मिल जाएगा। ये विद्यालय आप देखेंगे प्राथमिक विद्यालय डिहवा पांडे का पूर्वा, शिक्षा क्षेत्र बीकापुर अयोध्या, ये विद्यालय है। यही विद्यालय में आप देखे होंगे अभी 28 तारीख को एक अ, वीडियो वायरल हुआ जिसमें नमक और भात खिलाए जाने का की बात उसमें थी और ये नमक और भात खाते मिले। ये स्कूल है, आप देखेंगे इसमें अ, बंद पड़ा है। मैं यहाँ के प्रधानाध्यापक जो अभी प्रभारी बनाए गए हैं उनसे भी चर्चा करूंगा और कारण क्या है। बताया जाता है कि वो मैडम विद्यालय कम घर पे ज्यादा रहती थी और इसी को लेके ये घटना घटी है और कार्रवाई इसी पर हुई है। कहीं हम जनप्रतिनिधियों को भो- की को भी इसमें हम भागीदार मानेंगे। यही ग्राम सभा के प्रधान हैं, बताते हैं इसी ग्राम सभा से जिला पंचायत सदस्य भी जीता है। क्या कभी अपने इस विद्यालय में पदार्पण हुआ उनका? और ये चेक करते कि मीनू क्या चल रहा है, क्योंकि आपके ही घर की पौध यहाँ आके शिक्षा ले रही या उसमें भी अ, कहिए कि खाद गलत डाली जा रही, तो बच्चों का विकास कैसे होगा। हम जुड़ेंगे स्कूल से। स्कूल खुलेगा मैडम? अच्छा, स्कूल कहीं है, स्कूल ना खोलिए। अगर कोई क्वेश्चन, कोई प्रश्न हम करना चाहें, मैं मीडिया से आया हूं और मुझे कुछ बात करनी हो उनसे तो मैं कैसे बात करूंगा? हाँ, बुला दीजिए जरा। अगर वो परमिशन दे तो ही खोलिए, नहीं देना चाहती परमिशन तो मैं यहीं से लौट जाऊंगा, क्योंकि प्रश्नों का सामना कहीं ना कहीं आपको पूरे समाज से करना पड़ रहा है और फिर करना पड़ेगा। क्या कुछ बात करना चाहेंगी? मैं कुछ बात करना चाहता हूं, मैं प्रेस से आया हूं। कौन है, कौन आ रहा है? प्रधान जी आ रहे हैं। तो आप, मैं प्रधान से हमसे क्या मतलब है, मैं तो पग- आ, स्कूल देखने आया हूं मैडम। तो कहीं ना कहीं ये प- ग्राम प्रधान को बुलाया जा रहा है कि ग्राम प्रधान वो हमसे बात करेंगे। मैं बात करने आया था यहाँ के जो अ, अध्यापक तंत्र है या कहिए कि शिक्षा तंत्र से, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं ग्राम प्रधान को इन्वॉल्व किया जा रहा है। ग्राम प्रधान की इसमें क्या भूमिका रही ये तो उनसे ही बात करने पर पता चलेगी। क्यों जब तक प्रधान जी का आगमन नहीं हो रहा, ये ग्रामवासी हैं, आप देख सकते हैं सारे चेहरे यहाँ खड़े हैं, ये इसी ग्राम सभा के हैं, कहीं से बुलाए नहीं गए हैं। आपको पूछेंगे कि इनकी प्रतिक्रिया क्या रही। यही वो स्कूल है जहां नून भात खिलाया गया था। अब पूछेंगे उस नून भात में और क्या मिश्रण किया जा सकता था, अगर इनके विचार कुछ पता करेंगे। क्या हो भाई साहब, शुभ नाम जानेंगे आपका।
जी नमस्कार। और बहुत ही खुशी का दिन है कि आप आए और इंटरव्यू हम सबसे ले रहे हैं और बहुत अच्छा लग रहा है। हमारे ग्राम का नाम डल्लू सिंहपुरवा है। यहाँ पर आके मतलब यहाँ पे बहुत ही शिक्षा का बहुत ही वो था, इसलिए स्कूल को यहाँ पे प्रधान जी लेके आए दूसरे गांव से, वहाँ के लिए हुआ था। लेकिन ये जो नून भात वाली बात थी, ये बहुत ही वायरल हुआ वीडियो, क्योंकि यहाँ पे जब बच्चों को नमक भात खाते हुए अभिभावक देखे तो आए। मेन बात थी, मैडम बोली हमारी गलती नहीं थी, क्योंकि इसका जो कुछ रेख देख है वो हेडमास्टर जो भी यहाँ पे थी, कोई यादव करके थी, उनके हाथों में था। तो मौके पर वो जो मौके पे आती नहीं थी, बच्चे भी उसका किए, मतलब बच्चे भी बता चुके हैं कि टाइमली नहीं
अच्छा, एक चीज और जानना चाहेंगे, यहाँ कौन कौन अधिकारी आए? आपको बता दें कि यहाँ कहीं ना कहीं उसी उसी नून भात को लेके यहाँ आला अधिकारी आ चुके हैं।
मजिस्ट्रेट भी आ चुके हैं।
ये कहिए कि शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े और प्रशासनिक अधिकारी सब लोग यहाँ आ चुके हैं।
हाँ, शिक्षा अधिकारी
लेकिन कारण क्या है, यहाँ के लोगों से भी जानेंगे कारण क्या रहा वही दाल और भात, ये नमक और भात,
नमक भात। और मैडम जी लेट आती थी, उनके उनकी जगह पे उनके पिताजी आते थे पढ़ाने।
ये पहली घटना नहीं है, ये यही स्कूल नहीं है जहां हम सब लोग लेट आते हैं, और भी सारे स्कूल में वहाँ प्रशासन के बैठे सारे अधिकारियों को कान खोल कर सुनाना चाहता हूँ, वो अपने दिमाग की बत्ती खोलें और हर स्कूल को चेक करें, क्योंकि आपका अध्यापक कहीं ना कहीं हर जगह लेट है, आपका कर्मचारी हर जगह लेट है। मैंने कई अस्पतालों का निरीक्षण किया है, कई स्कूलों का निरीक्षण किया है, हर जगह यही आलम है कि शिक्षक कहीं साढ़े नौ बजे आ रहा, कहीं साढ़े आठ बजे आ रहा, कहीं दस बजे। मेरे पास ऐसे ऐसे भी सबूत हैं कि शिक्षक दस बजे तक भी अपने स्कूल पहुंचा है।
हाँ, ये बात सही है, बच्चों द्वारा ये भी बच्चे पढ़ते हैं, वो भी बच्चे पढ़ते हैं, ये सब बता सकते हैं कि मैडम कितने बजे आती थी। और मैडम एक गायत्री मैडम हैं यहाँ पर, इनका टाइमली सही है, आठ दस साल से पढ़ा रही हैं, इनके लिए कोई भी आपत्ति नहीं थी। और प्रधान जी बोले, प्रधान जी की हम राशन दिए थे और यहाँ पे मतलब जो भंडाराइन थी वो बना दी थी चावल। और
नहीं, क्या भंडाराइन तो वही बनाएंगी जो उनको मिलेगा, क्योंकि राशन आप जो प्रदत्त करेंगे वहां,
हाँ, जो मिलेगा, ये बात सही है। हाँ, वहाँ पे यहाँ पे साग सब्जी नहीं था। एक न्यूज़ में भी न्यूज़ वाले इंटरव्यू किए थे, उसमें बताई कि हमारे पास दाल नहीं था, हमारे पास सब्जी नहीं थी। हेड
मार्केट तो आपके बिल्कुल पास में है।
पास में ये बात सही है, लेकिन जब हेडमास्टर हेडमास्टर जी लेके नहीं आए थे, साढ़े बारह बजे आ रहे थे, तब तक वहाँ पे चावल बच्चों को परोसा गया, बच्चे खा रहे थे वहाँ पर। फिर वीडियो वायरल हुआ, आगे आके प्रधान तक बात गई, प्रधान भी आके इनको डांट फटकारे। और इसमें हमें लगता है प्रधान की प्रधान जी बोल रहे हैं कि हम तो सब कुछ मुहैया करवाए थे।
प्रधान जी का ये भाई साहब का जो आ, कहना है कि प्रधान जी ने कहीं ना कहीं अपनी सारी सुविधाएं यहाँ प्रदान की है। फिलहाल प्रधान जी से चर्चा करने पर, क्योंकि सवालों का सामना कहीं ना कहीं तो उनको भी करना पड़ेगा। ये दादाजी खड़े हैं, क्या कहेंगे? आपके यहाँ स्कूल तो नमक और भात से फेमस है, आपका ग्राम सभा भी नमक और भात से फेमस हो रहा, कहीं ना कहीं ये क्षेत्र और ये ग्राम सभा नमक और भात ट्रेंड कर रहा। क्या कहेंगे नमक और भात पर?
नमक भात भैया ये हो रहा है गलत है। बच्चों को जब सुविधा मिल रही है सरकार की तरफ़ से तो उनको जो सुविधा मिले वो बच्चों को मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि उनको मतलब नमक भात खिलाया जाए या और कुछ।
ये सुविधा नमक भात जो आपका मेनू है, सरकार ने जो गाइडलाइन जारी करी है, व्यवस्था वही होनी चाहिए। यहाँ कुछ और लोग भी खड़े हैं जो युवा हैं, क्या कहेंगे? आपके स्कूल काफी नमक भात से फेमस है, क्या चाहते हैं आपके क्षेत्र की छवि सिर्फ नमक भात से पता चले?
जी नहीं सर, जो है क्या है कि यहाँ पे जो नमक भात का वीडियो वायरल हुआ, जो बच्चों को परोसा गया, तभी पता चला और हम लोगों को भी नहीं पता था कि यहाँ पे ऐसा होता होगा और आगे भी क्या हुआ था ये नहीं पता था। उसी दिन से वायरल हुआ कि नमक भात यहाँ पे खिलाया गया।
तो आपको बता दें, दुनिया हर जगह फेमस है अपने कार्यों को लेके, तमाम हुनर फेमस हैं अपने कार्यों को लेके, लेकिन प्राथमिक विद्यालय डिहवा पांडे का पूर्वा शिक्षा क्षेत्र विकासपुर अयोध्या, आप देख सकते हैं ये नमक भात पर फेमस हो रहा। हम तो उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले और आज़ादी के 30 साल बाद तक लोगों को सुना था कि कुछ न मिलने से नमक भात खाते थे, लेकिन आज हम चंद्रमा पर जा रहे हैं, हम मंगल पर जा रहे हैं। यूं कहें कि दुनिया के पांचवें धनी देश हैं हम, लेकिन हम नमक भात से पीछा नहीं छुड़ा पा रहे हैं। ये बैती कला है। इस ग्राम सभा के आप प्रधान जी हैं, हम इनसे भी थोड़ी सी चर्चा करेंगे कि नमक भात क्यों फेमस है। आपके क्षेत्र में देखेंगे कि नमक भात को लेके ये स्कूल काफी फेमस रहा और जिसमें कार्रवाई भी हुई, कारण क्या रहा? कहीं ऐसा तो नहीं कि उनको राशन नहीं पहुंच पाया है या कुछ और समस्याएं हैं जिसकी वजह से बच्चे नमक भात खा रहे हैं?
नहीं, इसमें ऐसा है कि जैसे छः महीने से पहली बात कोटेदार ने हमको गल्ला नहीं दिया था। छः महीने से। तो छः महीने से हम अपने घर से खिला रहे थे। बीच में
मैं इस पर ताली भी बजाना चाहूंगा और शाबाशी भी देना चाहूंगा कि इस ग्राम सभा के ग्राम प्रधान ने अपनी जेब से, जो लोग कहते हैं कि ये नन्हे मुन्ने बच्चे भगवान को सबसे प्यारे हैं, उन बच्चों को अपनी जेब से खिला रहे थे। मैं इसके लिए इन्हें धन्यवाद दूंगा। और कारण क्या है कि आपके यहाँ कोटेदार राशन इस विद्यालय को मुहैया नहीं करा पाए?
नहीं, इसके लिए हमने शिकायत की थी यहाँ एसडीएम साहब को, सप्लाई इंस्पेक्टर को और जो राहुल हैं गोदाम इंचार्ज उनको भी दिए थे। जब इनसे काम नहीं चला तो मेरे लड़के का एक्सीडेंट हो गया था, तो दो महीने मैं अस्पताल में था। उसके बाद भी मैं व्यवस्था करवा रहा था, लेकिन दो महीने के बाद आया तो फिर मैंने मुख्यमंत्री को लेटर ऑनलाइन शिकायत की, डीएम साहब को शिकायत की, बीएसए साहब को की, तो दो दिन में मुझे गल्ला प्राप्त हो गया, जिसकी रसीद मैं आपको बता सकता हूँ।
नहीं, गल्ला तो प्राप्त हो गया, लेकिन यहाँ खाने वाले बच्चों को तो शायद वो सुविधाएं नहीं मिल पाई।
हाँ, उसी उसी पॉइंट उसी उसी पॉइंट पे आ रहा हूँ। गल्ला जब प्राप्त हो गया तो पहले क्या था, पहले मैं हर महीने राशन भरवा देता था, लेकिन अस्पताल से आने के बाद थोड़ी दिक्कतें हुई, मुझे भी हुई, आर्थिक तंग मेरे पास थोड़ी मेरी अपनी पर्सनल समस्या थी। इसके लिए मैं हर गुरुवार को मैं सामान यहाँ पे दे देता था। दाल हफ्ते में दो ही दिन बनती है, तो मीनू है।
नहीं, वो तो मेनू है उसका, मेनू के आधार पर ही सारी प्रणाली जो है शिक्षा विभाग की वो चलती है।
हाँ, मेनू के आधार पे चलती है। जब हम गुरुवार को इनको सारा सामान दे दिए थे, हर गुरुवार को देते थे, लेकिन ये क्या किए कि गुरुवार को जब डेढ़ किलो दाल दी, 600 ग्राम दाल बनती है यहाँ पे।
आपको बता दें कितने बच्चे होंगे?
बच्चे टोटल चौवालीस है, लेकिन 20, 22, 23, 25 इतने ही आते हैं।
हर विद्यालय की यही हाल है। आप बता दें किसी विद्यालय पे सरकार कम से कम चार से पाँच लाख रुपए महीने का खर्च करती है और इन चार पाँच लाख रुपए खर्च करने के बाद अगर बच्चों में गुणवत्ता नहीं है, खाने में गुणवत्ता नहीं है और ये ड्रेस में गुणवत्ता नहीं है, पहनने में गुणवत्ता नहीं है, किताबों में गुणवत्ता नहीं, तो आपके बीच का निकला हुआ टैक्स जो मुख्यमंत्री के हाथ से आपकी जेब में आ रहा, कभी तो कुछ शर्म करिए कि गुणवत्ता नहीं है। लोग कहते
नहीं, इसमें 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 देखिए ऐसे इसमें गार्जियन और बच्चों की कमी नहीं है। उसमें दरअसल क्या हुआ कि जो टीचर थी वो चौबीस तारीख को, यही चौबीस तारीख को, चौबीस नौ दो हज़ार बाईस को जो ड्रेस का पैसा था और कोरोना पीरियड का जो पैसा था, इन्होंने अभी तक बाकी रखा था। उस दिन मैंने चेक में साइन किया है, उसका सबूत है, चेक बैंक में गया भी होगा, आप क्लियर कर सकते हैं जाके। इनकी लेट की वजह से अभिभावकों और बच्चों के खाते में पैसा नहीं जा सका, इसकी वजह से ड्रेस की थोड़ी समस्या आ सकती है। बाकी सरकार की कोई नमी कमी नहीं है, सरकार पैसा दे रही है, बराबर दे रही है। थोड़ी
पीठ थपथपा रहे हैं सरकार की आप।
हम सरकार की नहीं, जो कर रही है सरकार उसके लिए हम बता रहे हैं, हम सरकार से कोई मतलब वो नहीं है हमारा।
तो बता दें कि ये समस्या रही, प्रधान जी की तरफ से पूरी व्यवस्था की गई, लेकिन समस्याएं हर किसी के पास हैं। अगर कहीं इनके पास थोड़ी सी चूक हुई तो दूसरा हाथ प्रधानाध्यापक का होता है और दूसरा हाथ भी अगर कटा तो आने वाली पौध कट जाएंगी। आर इंडिया न्यूज में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।